नमस्कार दोस्तों, अगर आपने अपने मोबाइल फ़ोन में इमरजेंसी अलर्ट की सेटिंग नहीं कर रखी है तो ज़रूर से ज़रूर कर लें और ये बहुत ही काम की चीज़ है। तो चलिए आपको बताते हैं किस तरह से अपने मोबाइल फ़ोन में आप इमरजेंसी सेटिंग कर सकते हैं और सेटिंग करने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं वो आपको पता चलेगा। इसी सेटिंग को करते समय आपको हम बताएंगे। तो सबसे पहले गाइस आपको करना क्या है, अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना है और सेटिंग को ओपन करेंगे और यहाँ पे सर्च बार में आपको इमरजेंसी कॉन्टैक्ट टाइप करना है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इमरजेंसी कॉन्टैक्ट आपको दिख रहा होगा, इस पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक मोबाइल का आइकन दिख रहा है और इसमें पावर बटन पे थ्री बार क्लिक करेंगे तो इमरजेंसी कॉल हो जाएगी। तो चलिए इसकी सेटिंग करके आपको दिखाते हैं किस तरह से सेटिंग की जाती है। तो सबसे पहले इमरजेंसी कॉन्टैक्ट आपको दिख रहा है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको ऐड कॉन्टैक्ट करना है। तो आप जो भी कॉन्टैक्ट सेव करना चाहते हैं इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर के तौर पे, वो नंबर आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं और ऐड करने के बाद जो है वो इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर आपका हो जाएगा। तो यहाँ पे एक इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर हम अपना ऐड कर लेते हैं। तो ये कॉन्टैक्ट नंबर हमने ऐड कर लिया। तो ये यहाँ पे गाइस आप देख सकते हैं कि वन कॉन्टैक्ट नंबर आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, हमने ऐड किया है और उसके नीचे मेडिकल इन्फो आपको दिख रहा है। तो इसको भी आप फिल कर लेंगे तो कभी इमरजेंसी हो जाती है आपके साथ में तो ये आपके काम आएगा। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ऐड बटन आपको दिख रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो गाइस यहाँ पे आपको अपना नाम, अपनी हाइट, वेट और अपना सेक्स, ब्लड ग्रुप और date of birth, organ donor, ये सारी चीज़ें आपको फिल करनी है। जो चीज़ें आपके ऊपर लागू होती हैं वो सारी चीज़ें आप फिल कर लेंगे। जैसे कि ब्लड ग्रुप आपको ज़रूर से ज़रूर इसमें ऐड कर लेना है, कभी इमरजेंसी हो जाती है तो ये आपके साथ में काम आ सकता है। तो यहाँ पे गाइस जो है ब्लड ग्रुप अपना हमने डाल दिया। डेट ऑफ बर्थ आप अपना डालना चाहते हैं तो वो भी आपको डाल लेना है। ऑर्गन डोनर अगर आप हैं तो वो भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं, यस और नो, not set, तीन ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। तो गाइस यहाँ पे हमने नाम फिल नहीं किया था तो नाम फिल कर लेते हैं और अपनी हाइट यहाँ पे डाल लेते हैं। तो हाइट अपनी हमने 170 सेंटीमीटर हमारी हाइट है तो वो हमने यहाँ पे फिल कर लिया। और वेट कितना है वो भी आपको डाल लेना है, 80 केजी जैसा कि मेरा वेट है। और ऊपर आपको एक टिक का ऑप्शन दे रखा है, उस पर आप क्लिक करेंगे, ये आपकी जो जानकारी है वो सेव हो जाएगी। और उसके बाद में यहाँ से आपको बैक आ जाना है और बैक आने के बाद इमरजेंसी कॉल एंड मैसेज ये आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो कई सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। तो इमरजेंसी कॉल क्विक एक्सेस ये जो है ऑटोमेटिक ऑन होगा। उसके नीचे आपको ऑटो कॉल इमरजेंसी सर्विस को ऑन कर लेना है अगर ऑन नहीं है। साउंड अलर्ट बिफोर डायलिंग ये अगर ऑन नहीं है तो आपको इसको ऑन कर लेना है। अगर इमरजेंसी कॉल होती है तो इससे आपको पता चल जाएगा कि आपके मोबाइल से इमरजेंसी कॉल हो रही है। उसके बाद यहाँ नीचे आप देख सकते हैं इमरजेंसी नंबर 112 दिया गया है। Auto send SMS with location, तो ये गाइस आपको ऑन कर लेना है। इसको ऑन करने से गाइस जो भी मैसेज सेंड होगा वो आपकी Live Location के साथ में सेंड होगा। अगर आपके साथ में कोई इमरजेंसी होती है तो जिसको आप मैसेज भेजना चाहते हैं, जो आपने सेव कर रखा है नंबर, उस नंबर पे आपकी Live Location के साथ में मैसेज सेंड होगा। तो ये आप ज़रूर कर लें। और उसके बाद में गाइस यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं auto send SOS message after 48 hours. अगर 48 घंटों तक आपका मोबाइल ऑन है और आपके मोबाइल को यूज़ नहीं किया गया है तो एक जो है मैसेज सेंड हो जाएगा यहाँ से 48 घंटे बाद। तो इस फीचर को भी आप ऑन कर लेंगे। और उसके नीचे साइड में यहाँ पे गाइस अबाउट दे रखा है, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो उसको भी रीड कर सकते हैं। तो यहाँ से गाइस वापस आ जाते हैं और उसके बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं Lowbattery मैसेज लिखा हुआ है, इस पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे Lowbattery मैसेज को आप ऑन कर लेंगे। जब भी आपके मोबाइल में Lowbattery हो जाती है, कहीं बाहर ट्रेवल करते हैं या कहीं जाते हैं और घर पे सूचित करना यानी कि बताना भूल जाते हैं कि आपके मोबाइल में बैटरी ख़त्म हो चुकी है या कम बची है, तो इस कंडीशन में आपके मोबाइल से एक मैसेज जाएगा जो इमरजेंसी नंबर आपने सेव कर रखा है। और यहाँ पे इंक्लूड लोकेशन, तो गाइस आपको जो है अपना लोकेशन भी इंक्लूड करना है, यानी कि जिस जगह पे आप हैं तो आप जो है इसको ऑन कर सकते हैं। जब आप इसको ऑन कर लेते हैं तो जहाँ पे आपका मोबाइल डिस्चार्ज हुआ और ऑफ़ हो गया तो ऑफ़ होने से पहले एक मैसेज आपके इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर पे जाएगा जिसमें आपका लोकेशन होगा और उसमें ये भी होगा कि आपके मोबाइल में बैटरी जो है ख़त्म हो चुकी है। तो आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके मोबाइल में बैटरी ख़त्म हो जाती है, आप घर पे बताना भूल जाते हैं कि आपके मोबाइल में बैटरी ख़त्म हो गई है, तो ये ऑप्शन ऑन करके इस टेंशन से आप मुक्ति पा सकते हैं।
और दोस्तों इसमें जो है आप पांच कॉन्टैक्ट नंबर सेव कर सकते हैं इमरजेंसी नंबर के तौर पे। तो गाइस यहाँ पे जो है जो हमने इमरजेंसी नंबर सेव कर रखा है उसी नंबर को सिलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ से बैक आ जाते हैं। और बैक आने के बाद आप देख सकते हैं नीचे साइड में do not remind me during the set time period. अगर आप टाइम पीरियड सेट करना चाहते हैं इसमें कि इस टाइम से इस टाइम के बीच में अगर आपके मोबाइल की बैटरी लो होती है तो आप जो है आपके मोबाइल से मैसेज ना जाए तो आप ये टाइम पीरियड भी सेट कर सकते हैं। और उसके नीचे आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे दे रखा है सेंड नाउ। अगर सेंड नाउ पे क्लिक करते हैं यानी कि मैनुअली अगर आप मैसेज भेजना चाहते हैं कि आपके मोबाइल की बैटरी ख़त्म हो चुकी है तो यहाँ पे सेंड नाउ पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो जो नंबर आपने सेव कर रखा है तो उस नंबर पे आपके मोबाइल से मैसेज चला जाएगा कि आपके मोबाइल में बैटरी ख़त्म हो चुकी है। तो गाइस यहाँ से बैक आते हैं और यहाँ से जैसे ही आप बैक आते हैं तो गाइस आपको यहाँ पे इमरजेंसी लोकेशन सर्विस दिखेगी, तो इसको आप ओपन करेंगे। तो जैसा कि गाइस लोकेशन का कई जगहों पे हमने यूज़ किया है, जब भी हमने इमरजेंसी मैसेज को भेजने के लिए सिलेक्ट किया है तो वहाँ पे लोकेशन को भी सिलेक्ट किया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं use emergency location service on है ऑलरेडी। तो अगर आप नहीं चाहते हैं कि आपका लोकेशन भी जाए मैसेज में तो यहाँ से आप इसको ऑफ भी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका लोकेशन जाए तो इसको ऑन रहने देना है आपको। और उसके नीचे अननोन ट्रैकर अलर्ट आपको दिख जाता है। अगर आप चाहते हैं कि आपको अननोन ट्रैकर अलर्ट का मैसेज मिले तो आप इसको ऑन कर सकते हैं। और ऑन करने के लिए इसके लिए आपको ब्लूटूथ को ऑन करना पड़ेगा। जब आप ब्लूटूथ को ऑन करेंगे तो अननोन ट्रैकर अलर्ट का आपको नोटिफिकेशन मिल जाता है। और उसके अलावा यहाँ पे मैनुअल भी आप जो है इसको कर सकते हैं। और उसके बाद में गाइस यहाँ से बैक आते हैं और गाइस यहाँ से जैसे ही बैक आते हैं तो आप देख सकते हैं वायरलेस इमरजेंसी अलर्ट आपको दिख रहा होगा। इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो अलाउ अलर्ट पे अगर आपने ऑन कर रखा है तो वायरलेस इमरजेंसी कोई होती है, यानी कि ऑपरेटर कोई सूचित करना चाहता है तो वो जो है मैसेज आपको मिलेगा, अलर्ट आपको मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एम्बर अलर्ट ऑन है, टेस्ट अलर्ट भी ऑन है। तो अगर आप इसको ऑन करना चाहते हैं तो ऑन कर सकते हैं। और ऑन करने का क्या बेनिफिट है अभी आपको हम बता रहे हैं। तो यहाँ पे जैसा कि गाइस आप देख सकते हैं ये वाइब्रेशन अलर्ट पे लगा हुआ है। जब भी इस तरह का मैसेज आएगा तो वाइब्रेट होगा मोबाइल। और इसका रिमाइंडर भी आप जो है सेट कर सकते हैं।
और गाइस अगर आप रिमाइंडर सेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे कई सारे ऑप्शन हैं, आप उसको रिमाइंडर के तौर पे यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे नेवर पे लगा हुआ है तो इसको हम नेवर पे ही रहने देते हैं। यहाँ से बैक आएंगे गाइस तो आपको इमरजेंसी अलर्ट का आपको हिस्ट्री मिल जाता है। तो आपको हम ये ऑन करके दिखा रहे हैं। जैसा कि गाइस अभी कुछ दिन पहले एक जो है इमरजेंसी अलर्ट का टेस्टिंग हुआ था जो कि भारत सरकार की तरफ से हुआ था। तो इस तरह का मैसेज आपके पास में भी आया होगा। इसका एक वीडियो भी हमने बनाया था, तो इसको हम ओपन करके आपको दिखाते हैं। तो ये दोस्तों आप देख सकते हैं ये इमरजेंसी अलर्ट का मैसेज आया था। यहाँ पे लिखा हुआ है यह भारत सरकार के दूरसंचार विभाग द्वारा एक ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम के माध्यम से भेजा गया नमूना परीक्षण संदेश है जो कि राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण द्वारा कार्यान्वित किए जा रहे अखिल भारतीय आपात अलर्ट सिस्टम को जांचने हेतु भेजा गया है। तो इस तरह का मैसेज आपको भी मिला होगा। तो आप अगर हिस्ट्री देखेंगे तो यहाँ पे अलर्ट के सारे मैसेज आपके पास में होंगे। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो से आप समझ पाए होंगे कि आप अपने Android Mobile फ़ोन में इमरजेंसी की सेटिंग किस तरह से कर सकते हैं और इसको सेटिंग करने के कई सारे बेनिफिट आपको मिल जाते हैं। अगर आपका मोबाइल चोरी हो जाता है या फिर खो जाता है या फिर आपके साथ में कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो उस कंडीशन में जो भी इमरजेंसी नंबर आपने सेव कर रखा है उस नंबर पे एक मैसेज जाता है और उस मैसेज में आपका Live Location भी जाता है। अगर आपको कोई फाइंड करना चाहे या फिर अगर आपका मोबाइल खो गया है उसको फाइंड करना चाहें आप तो बहुत ही आसानी से फाइंड कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना और चैनल पे नए हैं इस तरह की वीडियो देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना और ऑल नोटिफिकेशन पे सेट कर लेना। फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।